सो दोस्तों फाइनली सैमसंग कंपनी अपना Samsung Galaxy S23 FE 5G जो फोन है, यानी कि फैन एडिशन, उसको फाइनली इंडिया के साथ साथ ग्लोबली लॉन्च करने जा रही है, जिससे रिलेटेड सारी सारी न्यूज सामने निकल के आ चुकी है। जिसमें अगर हम बात करें इसके स्पेसिफिकेशन, इसकी प्राइस, यहाँ तक इसकी लॉन्च डेट भी सामने निकल के आ चुकी है। तो हम बात करते हैं सबसे पहले इस फोन की लॉन्च डेट की कि ये फोन हमें कब तक लॉन्च देखने को मिल जाएगा इंडिया के अंदर। तो ये फोन हमें नेक्स्ट मंथ सितंबर के अंदर देखने को मिल जाएगा। अब हो सकता है कि ये मिड ऑफ द सितंबर देखने को मिल जाए या फिर एंड ऑफ द सितंबर देखने को मिल सकता है फोन। साथ ही साथ अगर हम बात करें इसके प्राइस की, क्या प्राइस देखने को मिल सकती है, तो देखो इसके अंदर कुछ ज्यादा खास चेंजेस होने वाले नहीं है, जिसका मतलब है कि ये फोन आपको देखने को मिल जाएगा फिफ्टी थाउजेंड के अंडर, यानी कि पचास हजार रुपए से इसकी प्राइस जो है देखने को मिल सकती है। क्योंकि अगर हम बात करें एस ट्वेंटी वन जो एफ ई था उसकी भी जो प्राइस है वो इसी से स्टार्ट हुई थी, तो ये फोन भी इसी के आसपास देखने को मिल सकता है या हद से ज्यादा थोड़ा सा बढ़ सकता है। बट हाँ, ये चीज फाइनल नहीं बता रहा मैं आपको प्राइस, हो सकता है कि थोड़ी बहुत फ्लैक्चुएट हो सकती है इसकी प्राइस। बट अब बात करें इस फोन के डिजाइन की कि डिजाइन कैसा देखने को मिल सकता है, साथ ही साथ इसके अंदर क्या स्पेसिफिकेशन देखने को मिल सकते हैं। तो जैसा कि डिस्प्ले पे आप लोग देख पा रहे हो, इस टाइप का ओवरऑल आपको जो लुक है, डिजाइन जो देखने को मिल जाएगा इस फोन का, जिसमें कि इसके रियर में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा। और वहीं पे अगर हम बात करें इसके फ्रंट की, तो वहां पर आपको गोरिल्ला ग्लास के प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। बात करें हम इस फोन के डिस्प्ले साइज की, तो इसके अंदर 6.4 इंच की फुल एच डी प्लस एक डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जिसका जो रिफ्रेश रेट होगा वो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। अब देखो सैमसंग की जो डिस्प्ले होती है ना, वो काफी कलर एक्यूरेट के साथ आती है, यानी कि इसके अंदर आपको जो कलर वगैरह का है, जो वीविंग एंगल है, वो आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले क्वालिटी काफी अच्छी देखने को मिल जाती है, क्योंकि सैमसंग की खुद की डिस्प्ले होती है तो उसके अंदर आपको जो कलर वगैरह का एक्सपीरियंस है वो काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ अगर आप इस पर गेमिंग करते हो या फिर ब्राउजिंग वगैरह करते हो तो उसकी स्मूथनेस आपको इसके अंदर दिखेगी क्लियर तरीके से। बात करें इस फोन के अंदर स्पीड और मल्टीटास्किंग के लिए, तो इस फोन के अंदर आपको दो प्रोसेसर देखने को मिलेंगे, जो कि एक होगा एक्सिनोस, इनका खुद का सैमसंग का प्रोसेसर जो कि है 2200, और उसी के साथ साथ जो दूसरा प्रोसेसर है वो है Qualcomm Snapdragon 8 जेन फर्स्ट वाला प्रोसेसर। अब दोनों ही प्रोसेसर जो ना 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, जिसका मतलब हम कह सकते हैं कि अगर हम बात करें इंडिया के अंदर, तो इंडिया के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा सैमसंग एक्सिनोस 2200 वाला प्रोसेसर। बाकी आउटसाइड यानी कि इंडिया से आउटसाइड में आपको देखने को मिल जाएगा क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 8 जेन फर्स्ट के साथ। अब जितनी लीक्स मतलब जो न्यूज निकल गया है मैं उसके अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ, हो सकता है कि सैमसंग कंपनी इसको यहाँ पे स्नैपड्रैगन के साथ भी लॉन्च कर सकती है, बट बहुत ज्यादा चांसेस है कि इसको यहाँ पे एक्सिनोस के साथ ही लॉन्च कर सकती है सैमसंग कंपनी। वैसे आपको क्या लगता है कि जो सैमसंग कंपनी किस प्रोसेसर के साथ इस फोन को इंडिया के अंदर लॉन्च कर सकती है, आपको जो भी लगता है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और गाइस मैं आप लोगों से एक हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूँ कि अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो थोड़ा सा सपोर्ट कर दो, बिकॉज मैं आपको इससे अच्छी वीडियो प्रोवाइड कर सकता हूँ, लाइक अनबॉक्सिंग और रिव्यू वगैरह की। बिकॉज आप लोग वीडियो तो देखते हो बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, जो कि आप इस साइड पे देख सकते हो। तो जो नॉट सब्सक्राइब है वो सबसे ज़्यादा है और जिन्होंने सब्सक्राइब किया वो कम है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे थोड़ा सपोर्ट करो ताकि इससे अच्छे कंटेंट आपको प्रोवाइड कर सकूँ। बात करें इस फोन के अंदर इंटरनेट स्टोरेज रैम वगैरह की, तो फोन के अंदर आपको दो वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे, जो कि एक होगा एट जी बी रैम और दूसरा होगा सिक्स जी बी रैम। तो सिक्स टू एट जी बी की रैम देखने को मिल जाएगी। वहीं पे इसके अंदर आपको वन ट्वेंटी एट जी बी से लेके टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक का इंटरनेट स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। तो ये भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। साथ ही साथ इसके अंदर आपको सबसे अच्छी चीज़ देखने को मिल जाएगी, जो कि है इसके अंदर एंड्रॉइड। तो इस फोन के अंदर आपको out of the box Android thirteen देखने को मिल जाएगा, जो कि सैमसंग प्रॉमिस करता है कि आने वाले चार साल तक इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का अपडेट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ फोन के अंदर आपको सिक्योरिटी पैच के अपडेट भी देखने को मिलते रहते हैं। तो ये एक चीज़ इससे क्लियर हो जाती है कि जो सैमसंग कंपनी एक फ्यूचर प्रूफ फोन बनाता है, तो इसमें आप अगर फ़ोन बाय करते हो तो चार साल तक आपको लेटेस्ट एंड्रॉइड का सपोर्ट देखने को मिलेगा। अब लेटेस्ट एंड्रॉइड का सपोर्ट देखने का मतलब क्या होता है कि आने वाले जितने भी चार साल के अंदर सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन डेवलप होंगी वो आपके फ़ोन को सपोर्ट करेंगी, उसके अंदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो ये सबसे अच्छी चीज़ आती है। साथ ही साथ फ़ोन के अंदर सिक्योरिटी बनी रहती है, क्योंकि अगर कोई ब्लूटवेयर वगैरह आ जाता है, कोई भी वायरस वगैरह आ जाता है, क्योंकि आप नेट वगैरह चलाते हो, इंटरनेट सर्व करते हो, तो उससे थोड़ा बहुत वायरस वगैरह अगर आने के चांसेस होते भी हैं तो वो नेक्स्ट अपडेट के अंदर सारे फिक्स हो जाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा कदम उठाती है सैमसंग कंपनी, जो कि पहले कई कंपनियां नहीं करती थी, बट अब जो है धीरे धीरे सारी जो है ये चीज़ करने लग गई हैं। वैसे आपके फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर का अपडेट मिलता है, मैं बात करूं एंड्रॉयड की, अगर मिलता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। चलिए बात कर लेते हैं इस फोन के अंदर हम वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के लिए। तो इस फोन की रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जो कि जिसका प्राइमरी कैमरा होगा वो 50 मेगापिक्सल का देखने को मिल सकता है, अल्ट्रा वाइड कैमरा 8 मेगापिक्सल का, और वहीं पे जिसका जो थर्ड कैमरा है वो हमें देखने को मिल जाएगा 12 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस। तो कैमरे की क्वालिटी काफ़ी नेक्स्ट लेवल होने वाली है, जिसके अंदर आप फोर की वीडियो वगैरह आराम से शूट कर सकते हो। और नो डाउट कि इसका जो 50 मेगापिक्सल वाला प्राइमरी कैमरा वो ओ I S यानी कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ आएगा, तो आपको जो वीडियो के अंदर स्टेबलाइजेशन है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। बात करें फ़ोन के फ्रंट कैमरे की, तो फ़ोन के फ्रंट में 10 मेगापिक्सल का सिंगल सेल्फी कैमरा देखने को मिल सकता है। तो अगर आप लोग इससे वीडियो वगैरह शूट करना चाहते हो तो फोर की क्वालिटी में आप अच्छी खासी वीडियो इससे शूट कर सकते हो। तो हाँ, अगर आप ब्लॉगिंग के लिए बाय करना चाहते हो या फिर वैसे भी अगर आप रील्स वगैरह बनाना चाहते हो या फिर शॉर्ट्स वगैरह बनाना चाहते हो तो इसके कैमरे से आप आराम से वीडियो वगैरह शूट कर सकते हो। बात करें इसके अंदर हम कनेक्टिविटी की, तो फोन के अंदर आपको ब्लूटूथ, वाईफाई, एनएफसी, जीपीएस, चार्जिंग के लिए भी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ इस फोन के अंदर आपको 5G की भी कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। चलिए बात कर लेते हैं इस फोन के अंदर बैटरी, चार्जर और सिक्योरिटी की। तो फोन के अंदर अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ इस फोन के अंदर 45 एमएच की बैटरी प्लस 25 वोल्ट का वायर्ड चार्जर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और ये फोन जो है वायरलेस प्लस रिवर्स चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, बिकॉज मेरे पास Samsung Galaxy S20 FE है, वो ये सारी चीज़ें सपोर्ट करता है, तो इस फोन के भी अंदर ये चीज़ का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। अब ये फ़ोन जो है I P sixty eight water resistant के साथ आता है, यानी कि वाटर एंड डस्ट रेसिस्टेंट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिसका मतलब है अगर फ़ोन के ऊपर कभी गलती से पानी वगैरह गिर जाता है या गलती से बारिश वगैरह में भीग जाता है तो फ़ोन आपका प्रोटेक्टेड रहेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा कि अगर आपका फ़ोन वाटर रेसिस्टेंट है तो ऐसा मत करना कि उसको जानबूझ के बकेट वगैरह के अंदर डाल देना और लोगों को चमकाने के लिए हाँ भाई देख वाटर रेसिस्टेंट है। इससे क्या होगा कि अगर आपके फ़ोन के अंदर वाटर डैमेज हो जाता है तो कंपनी इसका क्लेम जो है बिल्कुल भी नहीं करेगी। तो ये चीज़ थोड़ा अपने रिस्क पे करना अगर आप ऐसा करना चाहते हो तो। बाकी हाँ, गलती से कभी गिर जाता है तो वो एक आपको थोड़ा झटका तो लगेगा, बट कंपनी जो है ऐसा प्रोटेक्टेड करके रखती है जिससे कि आपका फ़ोन जो है बच जाएगा, ऐसा कोई जल्दी आपको प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। वैसे आपको क्या लगता है कि जो सैमसंग कंपनी है इस फोन को किस प्राइस पॉइंट पे इंडिया के अंदर लॉन्च कर सकती है और इसके अलावा क्या चीज़ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं? आपको जो भी लगता है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। So if you like this video please hit the like button and subscribe to my channel and thanks for watching.